हेलो गाइस, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अमेज़ॉन के बहुत ही अच्छे kitchen ware and household product, जिससे आपका लाइफ काफ़ी ज़्यादा इजी हो सकता है, काफ़ी ढेर सारे प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो सकती है और बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है, सारे के सारे ऑफर्स पे चल रहे हैं, तो आप ले सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक डाल दिया, आप वहाँ जाके परचेज़ कर सकते हो। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको रोज़ वीडियो मिलती रहे। सबसे पहले मैं यहाँ पे 3 in 1 water dispenser दिखा रही हूँ, जिसमें आप अलग अलग तरह के जूस वगैरह बना के रख सकते हैं समर्स के लिए। बहुत ही अच्छा सा फ्रिज में कंटेनर की तरह आप यूज़ कर सकते हैं इसे। और ये है एडजस्टेबल फ्रिज स्टोरेज बास्केट, और ये भी काफ़ी अच्छी प्राइस में आपको 4 के सेट में मिलेगा और इसमें आपको कलर्स भी ढेर सारे मिल जाते हैं। क्लॉथ वॉशिंग बैग्स दिखा रही हूँ, क्लॉथ वगैरह को डायरेक्ट इस बैग्स में आपको डालना है। उसके बाद आप छोटे क्लॉथ को इसमें छोटा कंटेनर बैग भी दे रखा उसमें डाल सकते हैं और वॉशिंग मशीन में डायरेक्ट डाल देना है, बिल्कुल रोए वगैरह भी नहीं आते हैं और आराम से कपड़ा क्लीन हो जाता है। तो उसके लिए काफ़ी लोग ऐसा यूज़ करते हैं इस बैग को, तो आप भी ले सकते हैं अपने लिए। एंड इसके बाद यहाँ पे मसाला बॉक्स दिखा रही हूँ, उसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है। ये 4 in 1 masala box है, इसमें आपको स्पून्स वगैरह भी मिल जा रहा है। फोल्डिंग पाइप दिखा रही हूँ, बाथरूम वगैरह या सिंक में लगाने के लिए आप ये फोल्डिंग पाइप ले सकते हो। ये काफ़ी अच्छा वाटर फोल्डिंग पाइप है जो कि जहाँ भी आप इसे एडजस्ट करना चाहते हो उस तरीके से हो जाता है। एंड किचन के लिए या फिर आप सिंक के लिए स्टील स्प्रेयर फॉर सिंक ले सकते हो। ये स्टील का है, 200 समथिंग का मिलता है, बहुत ही अच्छे ऑफर पे मिल रहा है, तो आप ले सकते हो। प्योर स्टील का बना हुआ है। 5 लेयर हैंगर दिखा रही हूँ मैं, जिसमें आप 4-5 पैंट्स एक ही साथ लगा के रख सकते हो। पैंट्स है, जीन्स है, कुछ भी लगा सकते हैं। और ये है स्पाइन मॉप स्टिक, तो एडजस्टेबल स्टिक होने के कारण आप किचन के ड्रॉर वगैरह का काफ़ी अच्छे से ऊपर से क्लीन कर सकते हो, यहाँ तक कि काफ़ी अच्छे से आप घर की भी सफाई कर सकते हैं इसमें। और इसके जो माइक्रोफाइबर कपड़े को वो आप वॉश भी कर सकते हैं निकाल के। एंड यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ वेजिटेबल के लिए 5 ब्लेड सीज़र, तो इसमें आप काफ़ी अच्छे से पत्ता गोभी वगैरह जो मिर्ची होता है ये सारी चीज़ें पतली पतली लेयर्स में कटिंग कर सकते हो और काफ़ी जल्दी काम हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ गार्लिक क्रशर, ये आपको 2-3 कलर में मिल जाएगा और इसका प्राइस सिर्फ 149 रुपीज़ है, बहुत ही सस्ते रेट में मिल रहा है। गार्लिक वगैरह क्रश करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो, क्वालिटी आपको बहुत ही अच्छी आएगी। एंड यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ 5 layer folding hanging cloth organiser, तो ये फोल्डिंग टाइप का है, लेयर्स वाइज बन जाता है रैक, जिसमें आप अलग अलग रैक में अलग अलग कपड़े रख सकते हैं। ऑयल कंटेनर दिखा रही हूँ, 4 के सेट में मिलता है 299 रुपीज़ में, बहुत ही अच्छा सा है, वॉल पे लगा लेंगे, बहुत ही कम स्पेस भी लेगा। फूड के लिए मैं कंटेनर दिखा रही हूँ, ये भी ऑफर पे चल रहा है। इसमें आप 4 सेक्शन में अलग अलग कंटेनर में राजमा, और दाल अलग अलग तरह की लगा के एक ही कंटेनर में रख सकते हो। बहुत ही कम स्पेस लेगा किचन के लिए। एंड यहाँ पे मिनी क्लॉथ वॉशिंग बोर्ड दिखा रही हूँ, प्लास्टिक का क्लॉथ वॉशिंग बोर्ड है जिसे आप सिंक में रख के क्लॉथ क्लीन कर सकते हो, सॉक्स वगैरह क्लीन कर सकते हो। इसमें आपको एक स्क्रबर भी मिल जाएगा। और बर्तनों के लिए मैं ग्लव्स दिखा रही हूँ, सिलिकॉन का बना हुआ ग्लव्स है जिससे आप बर्तनों को काफ़ी अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। स्क्रबर का हेल्प लेने का ज़रूरत नहीं रहेगा और आप किचन भी क्लीन कर सकते हो। डोर के लिए मैं काफ़ी बढ़िया सा मेटल का डोर हुक दिखा रही हूँ जिसे आप डोर के बैक साइड लगा सकते हो विदाउट किसी कील वगैरह के। तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। बॉडी स्क्रबर ले सकते हो सिलिकॉन का, रबड़ का बना हुआ है, काफ़ी अच्छे से डेड स्किन को ये बाहर निकाल देता है। और लिड वगैरह के लिए आप ये लिड रैक ले सकते हो। स्पून वगैरह भी रखने के लिए आप इसमें इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा है किचन के लिए। इसका टाइल किचन का गंदा नहीं होगा इसकी वजह से। और विंडो के लिए क्लीनिंग ब्रश ले सकते हो आप। इसमें आपको ब्रश का जो स्क्रबर है वो दो मिलेगा एक के साथ, मतलब एक फ्री मिलेगा इसी के साथ में। और Garlic chopper मैं दिखा रही हूँ, स्टील की ब्लेड्स लगी हुई है, हैंड प्रेस Garlic chopper है, ये भी आपको काफ़ी अच्छी प्राइस में मिल रहा है। और यहाँ पे मैं ग्लास स्टैंड दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा सा फोल्डेबल ग्लास स्टैंड है, रोटेटिंग है ये और बहुत ही अच्छा सा है। इसे आप अपने किचन में ग्लास वगैरह को लगाने के लिए यूज़ कर सकते हो। और सिलिकॉन का मैं फोल्डेबल क्लीनिंग बोर्ड दिखा रही हूँ, सिंक वगैरह में आप इसे आराम से लगा सकते हो, चाहे तो बाथरूम के टाइल्स में लगा सकते हो। ये एंटी स्लिप है और इसे वो क्लॉथ वगैरह वॉश करने के अलावा आप मल्टी फंक्शनल यूज़ भी इसका कर सकते हैं। सिंक के लिए मैं एडजस्टेबल स्लिम सिंक रैक दिखा रही हूँ, जिसमें आप स्क्रबर वगैरह लगा सकते हो। एक टॉवेल लगाने के लिए भी इसमें स्टैंड दे रखा है, जिसमें आप बाथरूम का या किचन का टॉवेल लगा सकते हैं, जो छोटे टॉवेल होते हैं, क्लीनिंग टॉवेल्स, हैंड टॉवेल। यहाँ पे मैं आपको फ्रिज के लिए 6 कंटेनर बॉक्स दिखा रही हूँ। इस फ्रिज स्टोरेज कंटेनर बॉक्स है ये, इसे आप वॉश वगैरह भी कर सकते हैं, वेजिटेबल रखने के लिए यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको पतली सी एक ट्रे भी दे दी जाएगी और यहाँ पे आप एग भी इसमें रख सकते हो। और इसके बाद यहाँ पे अपने क्लॉथ वॉशिंग के लिए ब्रश तो यूज़ करा होगा, ब्रश के साथ डिस्पेंसर देखा है आपने, बहुत ही सस्ते रेट में मिल रहा है ब्रश के साथ डिस्पेंसर, जिससे आप बटन से पंप करोगे तो लिक्विड बाहर निकल आता है। शूज़ मैट वगैरह क्लीन करने के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे गार्बेज वगैरह डायरेक्ट हम लोग किचन वगैरह में रख देते हैं, तो उसके लिए आप गार्बेज कंटेनर ले सकते हो। ये एक बैग है जिसमें आप काफ़ी ढेर सारा गार्बेज इकट्ठा कर सकते हो, यानी पन्नियाँ। तो ये भी मुझे काफ़ी यूज़फुल लगा, जो कि मैंने इस वीडियो में ऐड करा है, आप ले सकते हो। इसके बाद मैं किचन के लिए काउंटर रैक दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छी सी काउंटर रैक है, क्योंकि इसमें 6 कंटेनर तो आपको साथ में ही मिलते हैं और स्पून वगैरह लगाने के लिए, नाइफ़ लगाने के लिए मिलेगा। ऊपर के सेक्शन में आप अलग से कंटेनर ले सकते हो। क्लीनिंग स्लाइम भी बोलते हैं इसे, क्लीनिंग जेल भी बोलते हैं। कार वगैरह, विंडो वगैरह क्लीन करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मल्टी फंक्शनल यूज़ है और वैसे तो लोग कार को क्लीन करने के लिए इसे अक्सर रखते हैं। वेजिटेबल स्लाइसर दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा सा स्लाइसर है। तो दूसरे स्लाइसर से ये स्लाइसर बहुत ही बढ़िया है, इसमें स्लाइसेस वगैरह कटिंग करने में आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगा और ये बहुत ही अच्छा सा है। काफ़ी जल्दी स्लाइसेस कट होती है, जितना पतला कट करना उतना भी कर सकते हो, जितना मोटा कट करना आप उतना भी कर सकते हो और काफ़ी कम प्राइस में मिल रहा है। और अलग अलग तरह की कटिंग वेजिटेबल की आप इससे कर सकते हो। सिलिकॉन लास्ट में लगा हुआ है, आपके हाथ वगैरह भी गंदे नहीं होंगे और चोट भी नहीं लगेगा। ये बहुत अच्छा सा है। और आप रोटेटिंग हुक भी ले सकते हो, जिसमें आप हैंगर के तरह से पर्स वगैरह भी लगा सकते हो, क्लॉथ लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, शूज़ को भी ड्राई कर सकते हैं, सुखाने के लिए लगा सकते हो। मीट क्रशर भी आपको मैं दिखा रही हूँ, ये आपको 2-3 कलर में मिल जाएगा और इसमें ब्लेड्स वगैरह काफ़ी शार्प दे रखी, मीट वगैरह को काफ़ी अच्छे से आप क्रश कर सकते हो। और यहाँ पे मैं राइस डिस्पेंसर दिखा रही हूँ, इसमें आपको एक कंटेनर छोटा सा मिल जाएगा जिसमें आप राइस को वॉश करने के लिए, क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकते हो। और इस कंटेनर में आप 10 से 15 किलो चावल को कंटेन करके रख सकते हो। और ये काफ़ी स्लिम सा बना हुआ है, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा कम जगह में भी आप इसे रखने के लिए यूज़ कर सकते हो। मुझे ये बहुत अच्छा लगा, आप लोगों को अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसका क्वालिटी भी मुझे बहुत प्यारी लगी, आप काउंटर पे भी कॉर्नर में रख सकते हैं। किचन के लिए मैं आपको हुक दिखा रही हूँ। ड्रॉर वगैरह जो किचन के होते हैं उसमें आपको डोर में आप इस हुक को ईजिली लगा सकते हो ना, कील वगैरह कुछ भी नहीं लगेगा। तो मुझे ये भी बहुत अच्छा लगा है। और इलेक्ट्रिक चॉपर ले सकते हो आप, जिसमें आप सेकंड्स में ही चॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। किसी भी चीज़ को चॉप करना है इसके लिए आप इलेक्ट्रिक चॉपर ले सकते हो। USB से ये चार्ज वगैरह भी होता है, तो ये मुझे ट्रैवलिंग के लिए भी बहुत बेस्ट लगा। इसे आप ट्रैवलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो। स्टेयरिंग के लिए आप डेस्क ले सकते हैं, इसमें आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह रख के भी पी सकते हो, या तो लंच वगैरह करना है वो, बाकी आप अपना लैपटॉप से वर्क भी कर सकते हो इसे रख के। डिश के लिए यहाँ पे मैं रैक दिखा रही हूँ, जिसमें आप बड़ी से छोटी प्लेट्स वगैरह लगाने के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो। इसमें आपको अलग अलग डिज़ाइंस, अलग अलग पैटर्न भी देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपने डम्पलिंग मेकर तो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये 2 वर्क करता 2 in 1 है, dumpling maker with puri maker है। तो पहले तो आप इसे दूसरे वाले सेक्शन में पूरी बना सकते हो, उसके बैक साइड आप इसमें डम्पलिंग बना सकते हैं। वेजिटेबल के लिए आप मिनी वेजिटेबल कटर ले सकते हैं, जिसमें आप क्रश कर सकते हैं वेजिटेबल को, स्लाइसेस की तरह कटिंग कर सकते हैं। नूडल्स वगैरह के लिए भी वेजिटेबल कटिंग आप काफ़ी जल्दी कर सकते हैं। तो आज वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, नए तो सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.